इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप बॉटिम एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो जब आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपको प्रॉब्लम आती होगी, वीडियो कॉल कनेक्टिंग इशू आता होगा, वीडियो कॉल लगती नहीं होगी या फिर कुछ इस तरीके से भी प्रॉब्लम आती होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको ये सारे सोल्यूशन बताऊंगा, आपको वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखना है। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, सोल्यूशन से पहले आप एक चीज़ ज़रूर कर लें, बाहर आ जाएं पूरी तरीके से होम पेज पे और फ़ोन के पावर बटन को देर तक प्रेस करके एक बार रीस्टार्ट या रीबूट ज़रूर कर लें अपने फ़ोन को। ठीक है, ये आपने कर लिया। अब आपको अपनी बॉटिम ऐप में आना है। इसके बाद देखिए, अगर आप वीडियो कॉल करने जाते हैं तो इस तरीके से प्रॉब्लम आती है। ठीक है, यहाँ पर कुछ परमिशंस इनेबल करने बोलता है, तो आपको करना क्या है ध्यान से देखिए। ग्रांट परमिशन पे क्लिक करें। ठीक है, तो आपको शायद ऐसा ऑप्शन ना आए। ठीक है, ग्रांट परमिशन पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपको यहाँ पर भेज देगा, यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो आपको परमिशन के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना है और अब आप यहाँ पर सबसे पहले कैमरा ऑन करें। कैमरा ज़रूरी होता है वीडियो कॉलिंग के लिए, तो उसे ऑन कर दें। microphone ज़रूरी होता है वीडियो कॉलिंग से बात करते वक्त, तो उसे भी अलाउ कर दें। और बहुत जगह लोकेशन की ज़रूरत पड़ती है, अलाउ कर दें। और फ़ोन की भी ज़रूरत पड़ती है, इसे भी अलाउ कर दें। ये आप अलाउ करेंगे, यहाँ से बाहर जाएंगे तो तुरंत देखिए कॉल लग जाएगा। आप देख सकते हैं वीडियो कॉल लग गया है। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। बाकी अगर आपको कोई दूसरी प्रॉब्लम आ रही है कनेक्टिविटी से रिलेटेड, तो यहाँ पर आपको ये दूसरा सोल्यूशन बता रहा हूँ। अगर वीडियो कॉलिंग में कनेक्टिविटी से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो आपको कोई भी ब्राउज़र जैसे क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है ध्यान से देखिए। यहाँ लिखिए Botim app up to down, same as it is search कर लें। इसके बाद यहाँ पर आपको अप टू डाउन की वेबसाइट पे बॉटिम दिख जाएगा। स्पेलिंग को माइंड मत कीजिए, ये एप्लीकेशन वही है। इस पर क्लिक कीजिए एंड लेटेस्ट और ओल्ड दो वर्जन दिख जाएंगे। तो आपको लेटेस्ट पे क्लिक नहीं करना है। कभी-कभी लेटेस्ट में कोई बग आ जाता है, इसी वजह से हमें प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आप ओल्डर वर्जन पे क्लिक करें। इसके बाद नीचे बहुत से पुराने वर्जन दिख जाएंगे, तो किसी एक पे क्लिक कर दें, लाइक ये वाला, एंड यहाँ पर इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आपके फ़ोन में जो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है उसे अनइंस्टॉल करें और इसे इंस्टॉल कर लें। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको उसका कुछ और सोल्यूशन बताऊंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।